हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखेंगे HDFC के न्यू एटीएम कार्ड को एक्टिवेट कैसे करते हैं, पिन जनरेट कैसे करते हैं, ये सारी प्रोसेस हम इस वीडियो के माध्यम से सीखने वाले हैं। तो दोस्तों, आपने अभी तक अपने एटीएम कार्ड को इनबॉक्स नहीं किया है तो इनबॉक्स करते समय ध्यान रखना है, जो हमारा एटीएम कार्ड इस तरह से चिपका रहता है फेविकोल से, तो आपको एटीएम को इनबॉक्स करते समय ध्यान रखना चाहिए कि जो एटीएम कार्ड के ऊपर फेविकोल लगा हुआ होता है उसे अच्छी तरह से यहाँ से हटा देना है, साफ कर लेना है। अब दोस्तों, हमें एटीएम कार्ड को एटीएम मशीन के अंदर डालते समय ध्यान रखना है, जो ये चिप वाला भाग है, जो एटीएम का ये चिप वाला भाग है, ये ऊपर की ओर रहना चाहिए और आगे की तरफ इस तरह से रहना चाहिए। बाद में एटीएम कार्ड को एटीएम मशीन के अंदर इस तरह से अंदर डाल देना। एटीएम कार्ड को एटीएम मशीन के अंदर डालने के बाद में दोस्तों यहाँ पे हमें कुछ सेकंड के लिए वेट करना है। तो दोस्तों यहाँ पे हमें वेट करना है। अब दोस्तों एटीएम के डिस्प्ले पे इस तरह से ये ऑप्शन आ जाएगा, तो यहाँ से आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करना है। और दोस्तों एक बात का ध्यान रखना है, जब तक हमारी प्रोसेस कंप्लीट ना हो तब तक हमें एटीएम कार्ड को एटीएम मशीन से रिमूव नहीं करना है, बाहर नहीं निकालना है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको सेट your pin पे क्लिक करना है, सेट your pin पे क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पे जो हमारे अकाउंट से लिंक मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आया होगा, वह ओटीपी यहाँ पे इंटर करना है। जो अकाउंट से लिंक मोबाइल नंबर पे बैंक द्वारा भेजा जाता है वह ओटीपी यहाँ पे हमें इंटर करना है। जो छः छः नंबर का ओटीपी होता है वह यहाँ पे हमें इंटर करना है। ओटीपी इंटर करने के बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको कन्फर्म पे क्लिक करना है, कन्फर्म पे क्लिक करना है। कन्फर्म पे क्लिक करने के बाद में दोस्तों यहाँ पे आपका जो अकाउंट से लिंक मोबाइल नंबर है वह इंटर करना है। जो आपके अकाउंट से लिंक मोबाइल नंबर है वह यहाँ पे आपको इंटर करना है। अकाउंट से लिंक मोबाइल नंबर इंटर करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको कन्फर्म पे क्लिक करना है। अकाउंट से लिंक मोबाइल नंबर इंटर करने के बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको कन्फर्म पे क्लिक करना है। कन्फर्म पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ सेकंड के लिए वेट करना है। बाद में दोस्तों इस तरह से डिस्प्ले पे आ जाएगा। जो भी आप अपने एटीएम कार्ड के पिन कोड नंबर बनाना चाह रहे हो वह पिन कोड यहाँ पे आपको इंटर करना है। फोर डिजिट में यहाँ पे आपको पिन कोड नंबर इंटर करना है। जो भी आप अपनी चॉइस से अपने एटीएम कार्ड के न्यू पिन नंबर रखना चाह रहे हो वह यहाँ पे आपको इंटर करना है। पिन नंबर इंटर करने के बाद में फिर से री इंटर वही पिन नंबर री इंटर करना है, फिर से वही पिन नंबर री इंटर करना है। पिन नंबर री इंटर करने के बाद में यहाँ पे हमें कुछ सेकंड के लिए वेट करना है। प्रोसेस हो रही है, अभी प्रोसेस हो रही है, तो यहाँ पे हमें इंतज़ार करना है। अब दोस्तों इस तरह से आपको सक्सेसफुली दिखा देगा कि आपका एटीएम कार्ड एक्टिवेट हो गया, पिन जनरेट हो गया। बहुत ही आसानी से इस तरह से आप अपने एटीएम कार्ड को एक्टिवेट कर सकते हो। और दोस्तों आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और दोस्तों बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट कर लेना, जब भी मेरा न्यू वीडियो आए आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। और दोस्तों आप अपने फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर भी कीजिएगा। और दोस्तों लाइक नहीं किया है अभी तक तो लाइक भी ज़रूर कीजिएगा।